रिवा पुलिस ने बड़ी काम्यावी हासिल की है जी हां रिवा पुलिस ने 18 कुंटल गांजा जिसकी बाजार में कीमत करीब 1,80,30,000 रुपए के आसपास बताई जाती है साथ ही पुलिस ने ट्रैक करमांग CG04JD7277 जिसकी बाजार में कीमत करीब 10,00 रुपए बताई जाती है हम आपको बता दे या करवाई अभी हाली में रायपूर करचलियान के थाना प्रभारी बनाए गए आदिद परताब सिंग सहित पूरी टीम को बिली है पुलिस को सूचना मिली थी कि गांजे की खेप विशाखा पटनम विजयनगर आंतरप्रदेश से इलहाबाद ले जाए जाएगी पुलिस ने जाल बिछाया और ट्रैक को पकड़ लिया चालक सरवेर सिंग और सूराज मरावी को हिरासत ने लेकर ट्रैक में तलाशी ली तो पान सो बुरी नमक के नीचे लदे गए गांजे को बरामत करने में सफलता पाई इस बारे में पुलिस कप्तान आविद खान ने परसरकार वारता करके पुलिस की सफलता की चाल का दिदी आईए आपको सनाते हैं पुलिस अधिक्षक ने क्या कहा देखिए आज रायबुर करचुलियांग पुलिस जो वीवाजले में हमारा थाना है और उसको एक इंपुट मिला गांजे के बारे में जिस पर से हम लोगों ने एक ट्रक को चेक किया चेक करने पर ट्रक में बाहर से तो उसमें करीब नमक हर तरफ रखा हुआ था नमक रखा हुआ था करीब 500 पैकेट नमक के जब हटाए गए हैं तो उसके अंदर जो हुआ गांजे के पैकेट बांद-बांद के बड़े विवस्थिधध धंग से पैक करके उसको रखा गया था ऐसे करीब 59 पैकेट्स हम लोग को मिले और उन 59 पैकेट्स के अंदर भी और बारीकी से उसको पैक किया गया था लग लग छोटे पैकेटों में और इसका तौल प्रिग्रिया जब पूरी की गई तो करीब यह 1833 किलो गांजा जो है यह समझ में आ रहा है देखिए सप्लायर रायपूर का है जाना है इलावाद और गाड़ी है 36 गड़की और लेकिन गांजा आ रहा है आंदर प्रदेश से तो यह मल्टी स्टेट कारवाई हो रही है मतलब कि गैंग जो है वो इंटर स्टेट ऑपरेट कर रहा है सिफ रायपूर से ही नहीं मंगवा रहा है वो रायपूर वाला आदमी आंदर प्रदेश से भी गांजा मंगवा रहा है और सपलाई कर रहा है उपी के लिए उनके लिए मतलब यह इसकी कीमत जो गांजा की है करीब एक करोड़ अस्री लाग की आसपास है जो नॉर्मल मार्केट में जो कहते हैं ब्लैक में करे लिवार का बहुत बहुत ख्याल रखिए अपने मेजबान जीशान जावेद को दीजे इजादत और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो तुरंट चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं